Hello traders and welcome to the studio. आज के वीडियो में एक जो प्रॉब्लम होती है स्टॉक सिलेक्शन को लेकर के, कुछ फिक्स स्टॉक आज के इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे। वो स्टॉक्स अपने सेक्टर के सबसे हाई वेटेज स्टॉक्स होते हैं। आपको टाइम टू टाइम ये देखते रहना होगा कि सेक्टर वाइज कौन से स्टॉक्स अप एंड डाउन हुए हैं। बहुत बार ऐसा होता है कि आईटी सेक्टर में आज अगर इन्फोसिस हाई वेटेज है तो हो सकता है कल के दिन वो स्टॉक चेंज हो जाए, वहाँ पर आपका टीसीएस आ जाए। कम होता है लेकिन ये चेंजेस थोड़े बहुत होते रहते हैं, तो आपको थोड़ा अपडेट रहना पड़ेगा। कुल मिलाकर के अपने सेक्टर का एक हाई वेटेज स्टॉक अपने पास रखना है। तो इस तरह से जो हाई वेटेज सेक्टर से अपने जो जितने भी सेक्टर हैं अपने सेक्टर का सबसे हाई वेटेज स्टॉक वो किस तरह से हम लोग निकालेंगे, कैसे उसके अंदर से लेवल स्टॉक करेंगे और किस तरह से ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे, इसके ऊपर एक छोटा सा डिस्कशन आज का 10 या 15 मिनट का वीडियो रहेगा। इसको देखिएगा, बहुत ज़्यादा हो सकता है ये आपकी हेल्प करें, ऐसी मेरी उम्मीद है। वीडियो अगर अच्छा लगता है तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हुए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। ये अपना TELEGRAM CHANNEL है, आप इस चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। मॉर्निंग में कई सारे स्टॉक्स इसमें ट्रेड करने के लिए हम देते हैं। जब भी ट्रेड वगैरह एग्जीक्यूट किया जाता है तो वो स्टॉक्स हम यहाँ पर शेयर करते हैं। टाइम टू टाइम उनके लेवल्स हम देते रहते हैं। लाइव मार्केट में कई सारी चीज़ें हैं जो कि हम यहाँ पर अपडेट करते हैं। तो काफ़ी सारे स्क्रीनशॉट्स हम अगर प्रॉफिट कर रहे हैं तो निकालते हैं यहाँ पर उसका स्क्रीनशॉट, बाकी जो जितने भी एग्जीक्यूशंस वगैरह हो रहे हैं वो सारे यहाँ पर हम टाइम टू टाइम अपडेट करते रहते हैं। सो आप लोग चाहो तो ये ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हो। जब हम YouTube पर कुछ हम अपडेट नहीं कर पाते तो TELEGRAM CHANNEL पर हम वो सारी चीज़ें अपडेट कर देते हैं। यहाँ से भी काफ़ी हेल्प आपको लाइव मार्केट में होती रहेगी, क्योंकि मेरा जो एक तरह का काम करने का प्रोसेस होता है कुछ भी ऑफ मार्केट नहीं कि लो चल चुका है एंड चल जाने के बाद में यहाँ से लेवल ड्रॉ कर लो, वहाँ से ये कर लो, यहाँ से वो कर लो, तो ये हो जाता है और वहाँ से हम लोग प्रॉफिटेबल हो जाते हैं, तो हमको बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार, पचास हज़ार, एक लाख का प्रॉफिट हो जाता है। ऐसा नहीं। तो जितनी भी एनालिसिस है, अब लास्ट सेशन में देखोगे हमने एक स्टॉक दिया था आप लोगों को ट्रेड करने के लिए, ये वाला आरती इंडस्ट्रीज़ को मैं बाई करना, तो प्रॉपर एक छोटा सा वीडियो हमने बनाया, वीडियो बना करके इसी TELEGRAM CHANNEL पर हमने अपलोड किया और साफ साफ कहा कि आज के दिन हम इसके अंदर शॉर्ट सेलिंग नहीं करेंगे, सिर्फ और सिर्फ कंफर्मेशन लेंगे एंड बाइंग ही करेंगे। पूरे दिन मार्केट ने कोई कंफर्मेशन नहीं दी, थोड़ा सा प्राइस आपका अपसाइड की तरफ गया, पूरे दिन ही दो बजकर तीस मिनट तक मार्केट साइड में रही। बारह साढ़े बारह बजे के बाद ट्रेड तो वैसे भी नहीं करते, तो एग्जीक्यूशन तो बिल्कुल कैंसिल हो गया था। एंड नाइन फिफ्टीन का लो इसने तोड़ा है तो टू थर्टी के बाद में, अगर वो नाइन थर्टी का लो टूट जाता तो मार्केट नीचे चली जाएगी, ये पता था, लेकिन एग्जीक्यूशन हमें सेल साइड में नहीं करने, तो इस वजह से बाई नहीं किया क्योंकि कंफर्मेशन नहीं दिया एंड सेल करना नहीं था, तो इस वजह से कोई एग्जीक्यूशन ही नहीं। तो यहाँ पर वो दोनों स्क्रीनशॉट्स जो भी उस वक्त के थे, तो कोई भी एग्जीक्यूशन नहीं हुए थे, ये सारी चीज़ें हमने यहाँ पर इन्फॉर्म कर दी थी। सो थैंक्स एंड स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। यहाँ पर क्या है, हमने निफ्टी की ये, अ, कुछ फाइल्स हैं, कुछ रिपोर्ट्स हम उनको डाउनलोड कर रखा है। जैसे सबसे अच्छा, सबसे बड़ा जो सेक्टर है फाइनेंशियल सर्विसेज, उससे कम वेटेज के अकॉर्डिंग फिर आपका आईटी सेक्टर आता है, इसके बाद में फिर energy sector, after that FMCG, auto sector, health care like pharma sector है, कंस्ट्रक्शंस हैं, इसके बाद मेटल सेक्टर आ जाता है। तो ये सभी। इसके बाद में हम लोग देखते हैं कि निफ्टी फिफ्टी में कौन से स्टॉक सबसे ज़्यादा, सबसे हाई वेटेज के हैं। तो सबसे बड़ा स्टॉक जो है अपने पास वो एचडीएफसी बैंक है, इसके बाद में रिलायंस एनर्जी सेक्टर का, after that ICICI, Infosys, ITC, TCS, Larsen Toubro, LT, Kotak, Axis और फिर स्टेट बैंक। तो कई सारे तो आप देखोगे कि निफ्टी हाई वेटेज स्टॉक में फाइनेंशियल सर्विसेज के स्टॉक है। आईटी सेक्टर को देखोगे तो दो स्टॉक हाई वेटेज में यहाँ रखे हुए हैं, इन्फोसिस है और टीसीएस है। इसके बाद में क्या है, एफएमसीजी। के बाद में कौन सा है, एनर्जी सेक्टर। एनर्जी सेक्टर में भी आप देखोगे कि रिलायंस अपने निफ्टी फिफ्टी के टॉप टेन स्टॉक्स के अंदर आ रहा है। तो शुरुआत के जितने भी आपके सेक्टर उसके बहुत सारे स्टॉक्स आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। बेटर क्या रहता है कि टॉप टेन जितने भी स्टॉक्स हैं उसमें से हम लोग, तो बेटर क्या होता है कि टॉप टेन जितने स्टॉक्स हैं हम इसमें से आधे कर ले, लाइक छः स्टॉक्स को हमें सिलेक्ट कर लेना है एंड उसी सेक्टर के स्टॉक्स को हम लोग पर्टिकुलर डे के लिए ट्रेड करेंगे। इसके बाद में हम आ जाएंगे यहाँ पर सेक्टर वाइज। अब आपको क्या करना है कि जो भी सबसे हाई वेटेज स्टॉक आपका रहा है इन छः सेक्टर में, शुरुआत के छः सेक्टर्स में जो भी सबसे हाई वेटेज स्टॉक्स है आपको उससे ट्रेड करना है। तो चाहे तो आप यहाँ से स्टॉक्स को उठा लो, चाहे यहाँ से उठा लो, दोनों बात एक ही है, दोनों ही काम करेंगे। तो ये सारी चीज़ें तो अपने सामने ही है, तो इसको तो आप लोग जैसे भी चाहो, ये इसका जो लिंक है ये हम शेयर कर देंगे आपको। तो ये जो रिपोर्ट है ये तो एनएसई से कोई भी डाउनलोड कर लेगा ईजिली, वो तो पब्लिश है, तो ये तो आप लोगों को ईजिली मिल जाएगी, है ना। यहाँ से अगर आप स्क्रीनशॉट भी ले लोगे तो इतने सारे स्टॉक्स आपके पास आ जाएंगे सिंपली। अब ये जितने भी सेक्टर्स हैं इन सब के हाई वेटेज स्टॉक निकालने हैं, कुछ मुश्किल नहीं है। नहीं भी आ रहा है अगर आपको सिस्टम वगैरह उतना चलाना है या वेबसाइट स्क्रॉल करनी नहीं आ रही ना, बहुत सिंपल सी टेक्निक है। आप चले जाओ गूगल पर और यहाँ पर सिंपली आपको एक वेबसाइट याद रखनी है, स्मार्ट इन्वेस्टिंग डॉट कॉम, और यहाँ पर निफ्टी आईटी हाई वेटेज 2023 लिख दोगे तो बिल्कुल अपडेटेड लिस्ट आएगी आपके पास। बस स्मार्ट इन्वेस्टिंग ये याद रखना। अब जैसे हमें चाहिए आईटी सेक्टर का सबसे हाई वेटेज स्टॉक कौन सा है, जस्ट आप एंटर कर दो और इनकी वेबसाइट पर चले जाओ, ये वाली। यहाँ पर जाकर के सीधे आप आ जाओगे टीसीएस। ग्राफ देखिए सबसे बड़ा बना हुआ है, 45% की वेटेज है टीसीएस की इस समय। इसके बाद में अब मान लीजिए हमें यहाँ पर देखना है एनर्जी सेक्टर। एनर्जी सेक्टर में सिंपली क्लिक करो आप और ऊपर अप साइड में सबसे बड़ा जो हाई वेटेज स्टॉक है 57% रिलायंस। फिर आपको देखना है फार्मा का, लाइक कि हमें फार्मा सेक्टर को देखना है, एंटर कर दो। सबसे high weightage stock smart investing, ये नाम याद रखना, Sun Pharma, Sun pharmaceutical industries 24% weightage के साथ में। इस तरह से सभी सेक्टर जितने भी सबके आप स्टॉक्स निकाल लोगे। एंड अब हमने क्या किया, आईटी सेक्टर से टीसीएस को ले लिया, एनर्जी सेक्टर से रिलायंस को ले लिया, फार्मा सेक्टर से सन फार्मा को ले लिया, मारुति ले लिया ऑटो सेक्टर का, इसके बाद में बैंकिंग सेक्टर से अपना एचडीएफसी बैंक उठा लिया। इस तरह से हमारे पास, और ये मेटल सेक्टर का आपका अडानी इंटरप्राइजेज आ गया। इस तरह से सारे स्टॉक्स हमारे पास आ गए और ये टोटल छः स्टॉक्स की मेरे पास लिस्ट बन गई, TCS, Sun Pharma, Maruti, HDFC bank, Adani और हिंदुस्तान यूनिलीवर। ये छः स्टॉक्स हैं, वॉच लिस्ट में ऐड कर लो। ये सबसे हाई वेटेज स्टॉक हैं।
अगर आप निफ्टी को भी ट्रेड करो या बैंक निफ्टी को भी ट्रेड करो और इन स्टॉक्स को आपने अपने पास लगा रखा है, अगर ये छः स्टॉक या इवन ये मान लो पाँच स्टॉक भी आपके अगर सपोर्ट ब्रेक कर रहे हैं और निफ्टी के अंदर भी अगर आपका शॉर्ट साइड का व्यू है और ये पाँच स्टॉक भी अगर सपोर्ट ब्रेक कर रहे हैं तो बहुत ज़्यादा चांस है कि निफ्टी फिर उस दिन अप साइड में नहीं जाएगी, वो भी कहीं ना कहीं सपोर्ट ब्रेक कर देगी। क्योंकि ये जो छः स्टॉक हैं ये सबसे ज़्यादा, एक तो पूरी मार्केट के अंदर जो सबसे हाई वेटेड सेक्टर है हमने उस सेक्टर को निकाला और उस सेक्टर के अंदर जो सबसे ज़्यादा हाई वेटेड स्टॉक है हमने उसको फिल्टर कर लिया। आपके पास ये स्टॉक आ गए, ये सबसे पावरफुल स्टॉक होंगे ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए। आप इसके साथ में अगर आप चाहते हो कि आपको सेक्टर को देखना है तो निफ्टी आईटी का सेक्टर लगा लो, आईटी जिधर मूव कर रहा है टीसीएस उधर ही मूव कर जाएगा। और इसी के साथ साथ अगर आप निफ्टी फिफ्टी को भी ऐड कर दोगे तो फिर बहुत ज़्यादा कंफर्मेशन के साथ में और बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस के साथ में आप ट्रेड एग्जीक्यूट कर पाओगे। अब यहाँ पर मान लीजिए हमारे पास टीसीएस है, सो अब टीसीएस के अंदर टीसीएस को हमें ट्रेड करना है, डेली टाइम फ्रेम हम इसका लगा लेंगे। एंड यहाँ पर हमने आपको कितने ही मेथड्स बताए हुए हैं ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए, लाइक Falling Rose ही है। सो Falling Rose में क्या होता है, डिक्रीजिंग लोज में कि आपके दो दिन के बाद में एक ग्रीन कैंडल बन रही है। ये स्टॉक आपने अपनी वॉच लिस्ट में ऐड कर लिया, अपना लेवल आपने निकाल करके रख लिया कि कहाँ से हमें एग्जीक्यूशन करने हैं, आप पर्टिकुलर उस डेट में इसको ट्रेड कर सकते हो। Falling Rose देखिए, एक दो, दो दिन मार्केट गिरी है, तीसरे दिन ग्रीन कैंडल बन गई, इसके बाद में दो दिन मार्केट अप साइड की तरफ गई, तीसरे, तीसरे दिन आपकी थर्ड रेड कैंडल बन गई। यहाँ पर देखिए क्या हुआ, Falling Rose पैटर्न्स फॉर्म हुए हैं, तीन दिन green candle and fourth day आपकी रेड कैंडल फॉर्म हो गई। ये सारे मेथड्स हमने बहुत अच्छी तरह से समझा रखे हैं। छः स्टॉक्स हैं, छः के अंदर अपने लेवल्स आपको निकाल लेने हैं एंड ये बन जाएगा आपका पॉइंट ऑफ एक्शन, जो भी पर्टिकुलर आपका लेवल बनेगा जहाँ से भी आपको ट्रेड एग्जीक्यूट करना है। लोअर टाइम फ्रेम पर हमें जाना है, फाइव मिनट का टाइम फ्रेम, एंड यहाँ से अगर बाई करना है, भी जैसे हमको पता है कि टीसीएस के अंदर में बाइंग ही करनी है, तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे ना, फिर अपनी हमें लेनी होगी एंट्रीज़ के कन्फर्मेशंस। एंट्रीज़ के कन्फर्मेशंस के बाद हमें जैसे यहाँ पर लग जाएगा कि मेरे सपोर्ट पर कोई भी एक मदर कैंडल फॉर्म हो रही है या प्राइस किसी तरह से अपने किसी रेजिस्टेंस को ब्रेक कर रहा है, जैसे यहाँ पर देखिए आपके लेवल के पास में मार्केट अपने एक मदर कैंडल को ब्रेक कर रही है। अब मदर कैंडल भी कई जगह बन रही है, हम उसके ब्रेकआउट को कोई भी अहमियत नहीं देंगे। अगर ये मदर कैंडल हमारे लेवल पर फॉर्म हो रही है, जैसे कि ब्लैक वाली लाइन क्या है, पिछले दो से तीन दिन का जस्ट लो है Falling Rose पैटर्न के अकॉर्डिंग, एंड यहाँ पर हमने देखा कि प्राइस अपने सपोर्ट को और रेजिस्टेंस को ब्रेक कर रही है एंड सपोर्ट को प्रोटेक्ट कर रही है अपने लेवल के पास में। जैसे प्राइस आपका अपसाइड की तरफ जाएगा, आप रिट्रेसमेंट पर यहाँ पर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करते हो। कैंडल आप देखोगे ज़्यादातर कैंडल ग्रीन में ही क्लोज हो। अगर दो दिन वॉल्यूम्स ग्रीन है तो तीसरे दिन देख लेना आप अपोजिट डायरेक्शन की वॉल्यूम बनती है। टीसीएस हो गया, आप सन फार्मा ले लो, फार्मा सेक्टर का स्टॉक।
सन फार्मास्यूटिकल एनएससी ओपन कर लिया एंड यहाँ पर हमने कर दिया इसको डेली टाइम फ्रेम। कुछ भी नहीं करके एक सिंपल सा मेथड पकड़ लो कि हमें Falling Rose या डिक्रीजिंग लोज के अकॉर्डिंग ही अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करना है। सो यहाँ पर देखिए Falling Rose पैटर्न्स फॉर्म हुआ, तीसरे, फोर्थ डे यहाँ पर क्या हुआ, एक रेड कैंडल बन गई। इस स्टॉक को अपने पास सेफ रखो आप, हमेशा आप इसको ट्रेड करोगे। सो जैसे ही आपको Falling Rose पैटर्न दिख रहे हैं, डिक्रीजिंग लोज दिख रहे हैं, या फिर आपको डेली टाइम फ्रेम पर ये स्टॉक अपने लेवल के पास में दिख रहे हैं, जैसे ही प्राइस यहाँ पर आएगा आप लोग ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे। इससे क्या होगा कि आप स्टॉक सिलेक्शंस के जो भी मेथड्स हैं उसको काफ़ी पीछे छोड़ चुके होगे, क्योंकि आपके पास रोज़ रोज़ स्टॉक्स फाइंड करने के लिए अब उसमें ज़्यादा सरदर्दी नहीं करनी है। फिक्स स्टॉक है उन्हीं को ट्रेड करना है। और दूसरी चीज़, इन स्टॉक्स को ट्रेड करने का सबसे बड़ा फ़ायदा ये होगा कि ट्रेड एग्जीक्यूट करने से पहले कि जितने भी नियम हमने आपको बता रखे हैं उन सबको अगर यहाँ पर आप फॉलो करोगे एक साथ में तो आपको वन परसेंट का मूवमेंट मिनिमम मिलेगा। क्योंकि कोई भी ट्रेड अगर हम एग्जीक्यूट कर रहे हैं तो उसका टारगेट मेरा वन इस टू टू से कम रहता नहीं है। पर्सनली जो हम अपने टारगेट्स लगाते हैं, हाँ मार्केट हो सकता है मार्केट की सिचुएशन थोड़ी सी अप डाउन में हो या साइडवे ही हो गया स्टॉक, तो उसमें तो हम तो कुछ नहीं कर सकते, लेकिन अपने रूल्स और रेगुलेशंस के अकॉर्डिंग कोई भी ट्रेड अगर हम एग्जीक्यूट कर रहे हैं तो प्लस में ही जाना चाहिए। वन इस टू टू से ज़्यादा का टारगेट हम उसके अंदर अपने रखते हैं। दूसरी चीज़ जो मूवमेंट वाइज परसेंटेज वाइज हम लेकर के चलते हैं कि एक परसेंट से ज़्यादा हमें मूव्स चाहिए होगा, तो इन छः स्टॉक से यही खास बात होगी कि ये स्टॉक्स आपको जब भी मौका देंगे ट्रेड करने का, एक परसेंट से ज़्यादा का मूवमेंट इस स्टॉक्स के अंदर से दिखेगा। दूसरे किसी भी स्टॉक को देखने की ज़रूरत नहीं है। इन स्टॉक्स को फिक्स करके रख लेना है, मूवमेंट्स बड़े मिलेंगे, लेवल्स को ड्रॉ करो, लेवल्स के थ्रू अपनी ट्रेड्स एग्जीक्यूट करो। एंट्रीज के लिए में जो पैटर्न्स आपको बता रखे हैं कि जैसे एक मदर कैंडल बन रही है, कहीं ज़्यादा दूर नहीं जाना है, लाइक ये एक मदर कैंडल है, प्राइस आपका इस रेंज के अंदर ही ट्रेड कर रहा है कई दिन से, एंड यहाँ पर जो वॉल्यूम्स हैं आपकी ये लगातार इंक्रीज़ हो रही हैं, ये इस तरह से वॉल्यूम्स इंक्रीज़ हो रही हैं ऐसे ऐसे करके, ओके। एंड जो बड़ी वाली कैंडल्स का जस्ट हम लोग लो मार्क कर लेते हैं एंड वैसे ही इसका हाई मार्क कर लेते हैं, और ये सब कुछ हम कर रहे हैं डेली टाइम फ्रेम पर। तो जो ट्रेड एग्जीक्यूट करने के पेसेस आपके बनेंगे वो कौन से होंगे, ये वाले, या तो यहाँ से हम लोग ब्रेकआउट करेंगे या तो फिर हम लोग यहाँ से break down. Break in sides के जो ट्रेड होते हैं ना उसको करने के लिए थोड़े से एक्सपीरियंस की डिमांड होती है, आपको काफ़ी सारे ब्रेकआउट और ब्रेक डाउन के ट्रेड्स कर लेने होते हैं। इसके बाद में फिर आप ब्रेक इन साइड के ट्रेड्स एग्जीक्यूट करते हो। बट जो ट्रेड एग्जीक्यूशन के प्लेसेस रहेंगे, पॉइंट ऑफ एक्शन रहेगा, वो सेम ही रहेंगे आपके। जैसे कि ये वाला भी हमने बताया आपको कि यहाँ पर जो एग्जीक्यूशंस होंगे आपके इसी जगह पर होंगे, इन बिटवीन कहीं पर भी नहीं। सो ये पैटर्न्स बन गए। अब देखो आप जैसे सन फार्मा है, सन फार्मा में देखोगे कि ये एक बड़ी सी ग्रीन कैंडल आपकी बन रही है एंड यहाँ पर जब आप वॉल्यूम्स देखोगे वॉल्यूम्स भी इंक्रीज हो रही हैं, लगातार गिर रही हैं। एंड यहाँ पर देखिए वॉल्यूम की ब्रेकआउट हो गए, अगेन यहाँ पर देखिए वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो गए। जिस दिन इस तीन अगस्त के नीचे मार्केट आई, यहाँ से आपको सेल करने के कंफर्मेशन लेने और प्राइस को आप मार देना शॉर्ट, प्राइस को आप शॉर्ट कर दोगे। और जो एक दूसरा मेथड हमने आपको बताया था एग्जीक्यूशन के लिए falling rose pattern. Falling rose pattern में क्या होता है कि हम लोगों को चाहिए होते हैं दो या दो से ज़्यादा, लाइक तीन। Falling Rose पैटर्न में हमें तीन कैंडल्स चाहिए होती हैं, एक, दो और ये तीन। लाइक ये तीनों जो कैंडल्स हैं ये हमारी बनी है रेड या फिर पॉजिटिव कैंडल्स फॉर्म हुई है, ब्लू कलर की ये कैंडल हमारी बनी है। तो अब फोर्थ डे जो हम प्रिडिक्ट करते हैं कि यहाँ पर आपको एक रेड कैंडल देखने को मिलेगी। अगर ये तीनों कैंडल्स आपकी गिरते हुए क्रम में बनी है एक के बाद एक और इनके कलर हैं ब्लैक, इसके बाद में जो फोर्थ डे आपको कंडीशन देखनी है, हमें सिर्फ और सिर्फ बाई करनी है। और अगर पिछले तीन दिन से मार्केट लगातार बाई हो रही है बट वॉल्यूम्स गिरते चले जा रहे हैं, तो फोर्थ डे आपको सिर्फ और सिर्फ शॉर्ट सेलिंग करनी है, आप बाई नहीं करोगे। और इसके साथ में एक जो इसका सेकंड पार्ट होता है, जो दूसरी चीज़ होती है कि कॉन्टिन्यूसली प्राइस आपका दो दिन से लगातार गिर रहा है और वॉल्यूम्स भी गिर रही हैं और प्राइस के अंदर भी शॉर्ट हो रहा है। और तीसरे दिन फिर हम लोग क्या करते हैं ना, इसके अंदर बाइंग करते हैं। बाइंग करेंगे और अगर प्राइस हमारा ऐसा नहीं कि हमें बाई करनी है तो प्राइस बाई ही हुआ, हो सकता है सेल हो जाए। अगर वो सेल होगा तो फिर वो सेल हो जाए, क्योंकि लास्ट सेशन में देखिए आरती इंडस्ट्रीज को हमने क्या कहा था कि आप बाई करोगे, बट बाई का उसने कहीं मौका नहीं दिया, वो पूरे दिन सेल ही होता रहा। सेम चीज़ यहाँ पर, अगर दो दिन मार्केट हमारी नीचे की दिशा में गिरी है, ब्लैक कैंडल फॉर्म हुई है, तो यहाँ पर हम लोग थर्ड डे क्या करते हैं, सिर्फ बाई। एक पॉजिटिव कैंडल्स के बनने का अपना प्रिडिक्शन होता है कि आज मार्केट क्लोज होते होते डेली टाइम फ्रेम पर एक पॉजिटिव, एक ग्रीन कैंडल बना करके छोड़ेगी। तो अगर बाई करना होगा तो हम करेंगे, अगर बाई का मौका मिलेगा। और अगर शॉर्ट सेलिंग करने के लिए हमसे कहती है मार्केट, तो फिर हम शॉर्ट सेलिंग नहीं करेंगे। एटलीस्ट तीसरे दिन हम लोग शॉर्ट सेलिंग तो नहीं ही करेंगे। फोर्थ डे होता है, जैसे कि यहाँ पर तीन दिन मार्केट लगातार नीचे गिरी और फोर्थ डे यहाँ पर हमने बाइंग की। अब यहाँ पर देखिए दो ही दिन गिरी, तो हम लोग तीसरे दिन क्या प्रेडिक्ट करें कि प्राइस आपका अप साइड की तरफ जाएगा, एक ग्रीन कैंडल बनेगी, और ग्रीन नहीं बनी, तीसरे दिन भी रेड बनी, और पिछले दो दिन से लगातार हमारी रेड बन रही है, तीसरे दिन भी रेड बनी, और वॉल्यूम्स तीनों की एक के बाद एक कम ही हो रही हैं इस तरह से। सेकेंड डे की वॉल्यूम फर्स्ट से कम है एंड थर्ड डे की वॉल्यूम सेकेंड से कम है, तो ये बन गई। अब फोर्थ डे में क्या करना है, इन तीनों कैंडल की कलर के जस्ट अपोजिट साइड्स में हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करने होते हैं इस तरह से। तो ये जो तीनों कैंडल्स बनती है, एक प्रॉपर स्विंग लो और स्विंग हाई आपको दे देंगे, आप वहाँ से ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हो। बाकी थर्ड एंड फोर्थ डे में आपको ट्रेड किस तरह से करना है, ये सारी चीज़ें आपको इन मेथड से बहुत ईजिली समझ में आ जाएंगी। अब जैसे सन फार्मा है, सन फार्मा में क्या एक दो तीन, तीन दिन लगातार ग्रीन कैंडल बनी और वॉल्यूम आप देखोगे कि कंटिन्यूसली गिर रहे हैं नीचे की तरफ, तो फोर्थ डे में क्या करना है, सिर्फ शॉर्ट सेलिंग। ऐसा बाकी के स्टॉक्स में भी देख लो, जैसे ऑटो सेक्टर का हाई वेटेज स्टॉक कौन सा था, मारुति। मारुति ओपन कर लेंगे एंड मारुति में कुछ नहीं करना, सिर्फ हम लोग सिंपली क्या करेंगे ना, डिक्रीजिंग पैटर्न्स फाइंड करने हैं कि वॉल्यूम्स आपकी लगातार गिर रही हों। एक ये देखिए सीधे बाई, एंड यहीं पर आपको स्विंग्स भी मिल जाते हैं। तो इन स्विंग्स के पास में हम लोग क्या कर सकते हैं कि जैसे प्राइस अपने सपोर्ट्स को ब्रेक करेगा हम लोग शॉर्ट सेलिंग करते हैं। इसके बाद में और आप पीछे जा करके देख लीजिए, जैसे कि यहाँ पर देख लीजिए Falling Rose पैटर्न फॉर्म हुआ है, फोर्थ डे सिर्फ बाई, सेल अगर करने का मौका देगी मार्केट तो हमें नहीं करना है। यहाँ देखिए डिक्रीजिंग लॉस के पैटर्न बने हैं, थर्ड डे हमें सिर्फ शॉर्ट सेलिंग करनी है। किसी भी स्टॉक में आप लगा दो, ये सारे सिस्टम्स काम करेंगे। एंट्री लेने के लिए हम बोल रहे हैं स्टार्टिंग में आप अपने पॉइंट ऑफ एक्शंस के पास में सिर्फ मदर कैंडल के फॉर्मेट पे अगर देख रहे हो ना, तो बहुत हद तक आप अपने स्टॉप लॉस को प्रोटेक्ट कर ले जाओगे। हालांकि बहुत एंट्री लेवल का पैटर्न होता है कि शुरुआत में, बिल्कुल शुरुआत में हम लोग मदर कैंडल को देखते हैं, अदरवाइज़ अपने जो भी पैटर्न से ट्रेड एग्जीक्यूट करने के, एंट्री करने के, स्टॉप लॉस लगाने के, वो सारे फिक्स पैटर्न हैं। और ये मदर कैंडल और ये इंगल्फिंग वगैरह जितने पैटर्न हैं ना, इनसे सबसे हट के हैं। उसमें हम लोग वॉल्यूम का भी यूज़ करते हैं, उसमें प्राइस का भी यूज़ होता है, है ना। तो इस तरह से आप वॉल्यूम और प्राइस की मदद से अपने इन छः के छः स्टॉक्स को ट्रेड करोगे। तो कितने स्टॉक अपने पास होगा? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। TCS, Sun Pharma, Maruti, HDFC, Adani और हिंदुस्तान। अडानी एंटरप्राइजेज आपका ये मेटल सेक्टर का स्टॉक हो गया। इसके बाद में शायद फिर आपका JSW स्टील आ जाएगा, वो बात की बात है। तो इन छः स्टॉक्स को फिक्स कर लो और इन्हें ट्रेड करो। आप देखना कि आपकी जो एक्यूरेसी है ना वो बढ़ जाएगी। ऐसा नहीं है कि मंडे को जैसे ही आप मार्केट ओपन हुई वैसे आपने ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया या वैसे ही सारा काम करने लगे। धीरे धीरे इसको अपनी प्रैक्टिस में शुमार करो, प्रैक्टिस में शामिल करो, धीरे धीरे करके क्वांटिटीज़ इंक्रीज़ करो। इसके बाद में अपने आप इसके अंदर देखोगे आप कि जो आपके प्राइस एक्शंस हैं वो बेटर होते चले जाएंगे, पहले से बेहतर होते चले जाएंगे। वरना फिर वही है कि ऑप्शन करो, ये एक लॉट, दो लॉट, तीन लॉट, चार लॉट, पाँच लॉट, छः लॉट, दस लॉट मारते रहो, लॉस पे लॉस होते रहेंगे। लॉस पे लॉस क्यों होते रहेंगे? क्योंकि सिंपल सी बात समझो, अगर आप सौ रुपये का स्टॉप लॉस बचा नहीं सकते तो फिर आप एक हज़ार का स्टॉप लॉस कहाँ से बचा पाओगे? प्राइस एक्शन तो जो आपके स्टॉक में लग रहे हैं वही आपके price action Nifty bank Nifty में लग रहे हैं। जैसे आपका स्टॉक ट्रेड होगा वैसे आपका बैंक निफ्टी और निफ्टी ट्रेड हो जाएगा। ऐसा तो है नहीं कि निफ्टी ट्रेड किसी दूसरी दुनिया के लोग आकर के करते हैं, या निफ्टी अगर कुछ चल रही है तो उसका कनेक्शन किसी दूसरी दुनिया से, वो भी तो हम आप मिलकर के ही चला रहे हैं ना। तो प्राइस एक्शन जो आपके स्टॉक्स में लग रहे हैं वही वहाँ पर भी लग रहे हैं। कोई कितना भी कहते हैं यार स्टॉक्स में नहीं है और निफ्टी कुछ दूसरी तरह से चल रही है, वो दूसरी तरह से चल रही है, तो वो सब मार्केटिंग की अपनी स्ट्रेटजीज होती हैं कि लोग ज़्यादा से ज़्यादा निफ्टी में काम करें तो प्रॉफिट किसको होगा? प्रॉफिट होगा ब्रोकर को, प्रॉफिट उनको होगा जिसके थ्रू आपने अपना अकाउंट ओपन कराया है, जिसके पास ब्रोकरेज शेयरिंग पहुंचेगी। तो वो लोग क्यों ही कहेंगे कि आप स्टॉक्स में काम करो, उसमें तो उनकी ब्रोकरेज शेयरिंग बहुत कम ही होगी ना। ये सारे फंडे होते हैं। तो जितना हो सके अब देखिए ट्रेड करना, अगर आप ऑप्शन भी ट्रेड करो तो कोई बुरी बात नहीं है, अच्छी बात है। मूवमेंट्स ज़्यादा होते हैं, परसेंटेज वाइज भी अगर देखोगे तो वहाँ पर जो स्ट्राइक प्राइस है वो ज़्यादा मूव करते हैं, लेकिन लॉसेज होने के भी चांसेस तो ज़्यादा है ना। तो एक समय, एक पर्टिकुलर टाइम आपको स्टॉक trading करके बिताना है। इसमें सबसे पहले प्रॉफिटेबल आपको इक्विटी के अंदर होना है। अगर इक्विटी में प्रॉफिटेबल हो तो ऑप्शन में प्रॉफिटेबल हो जाओगे, इक्विटी में प्रॉफिटेबल नहीं हो तो ऑप्शन में घर बिक जाएगा आपका। इतनी सी चीज़ याद रखना बस। कॉन्शियस माइंड के साथ, पूरा फोकस के साथ जितना हो सके स्टॉक में ज़्यादा से ज़्यादा समय बिताओ, सीखो, समझो, पढ़ने की कोशिश करो। छोटी छोटी चीज़ें जो कि आप वहाँ पर एक छोटा सा ट्रेड वगैरह आप एग्जीक्यूट करने जाओगे ऑप्शंस के अंदर, सिंपल सी हम बात बोल रहे हैं आपको, एक लॉट भी अगर आपने मार, एक लॉट भी अगर आप ट्रेड करने जा रहे हो तो हज़ार रुपये का लॉस कहीं नहीं गया। प्रॉफिट होगा ठीक है, वो अलग बात है, लेकिन अगर लॉस हुआ तो हज़ार रुपये से कम का तो लॉस नहीं होगा ना।
तो एक छोटा सा ट्रेड आपको हज़ार रुपये का लॉस वहाँ पर दे रहा हो, सीख क्या रहे हो? कुछ नहीं, कुछ नहीं सीख रहे हो, सिर्फ वहाँ पर एक तरह से गैम्बलिंग करने जा रहे हो आप। हज़ार रुपये में यहाँ पर आप दस से ज़्यादा ट्रेड एग्जीक्यूट कर दोगे और वो भी हज़ार रुपये आपके ख़त्म नहीं हो पाएंगे। ये पोटेंशियल होता है स्टॉक्स का। तो इसकी पावर को कम मत आंको। जो भी सिखाएगा मार्केट, अगर आपको सिखाएगा तो इक्विटी सिखाएगा। तो प्रॉपर वे में पहले प्रॉफिटेबल बन जाओ। जो भी बात अभी हम बोल रहे थे कि अगर सौ रुपये आप नहीं बचा पा रहे हो तो बचा आप हज़ार रुपये भी नहीं पाओगे। तो क्यों हज़ार रुपये का रिस्क लेना है? कम पर आओ, दो सौ, चार सौ, पाँच सौ रुपये का रिस्क लो, ट्रेड एग्जीक्यूट करो, प्रॉफिटेबल हो जाओ, इक्विटी ऑप्शंस में जाओ, लगा कर मन लगा कर जी जान लगा के काम करो। लेकिन अभी नहीं, जब तक इक्विटी में प्रॉफिटेबल नहीं तब तक किसी दूसरे सेगमेंट की तरफ रुख नहीं करना है। सिंपल सी चीज़ है, कम शब्दों में हमने बोला है, ज़्यादा समझिएगा इसको। Thanks, good bye and इस, इन स्टॉक्स को अपनी वॉच लिस्ट में ऐड कर लीजिए, मन लगा करके मेहनत से काम कीजिए। थैंक्स। अगर कुछ क्वेश्चन होता है तो कमेंट बॉक्स में आप लीव कर सकते हो, वहाँ पर हम उसको देखेंगे एंड उसका रिप्लाई करेंगे। Thanks and we will meet again.